क्या हुआ रंगा लगता है कुछ खराब हो गया जो भी है जल्दी ठीक करो अपने पास ज्यादा वाक्त नहीं है ठीक है सर रंगा रंगा इपनी भारिस में कहां जब गये रंगा करें गया था तू का गया था तू है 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 कि अ कि अंदर आजा ना सिम्मा भीग जाएगा कि तेरी तो पहले गेली हो गई चल मैं आता हूं कि अब बचाओ बचाओ कोई बचाओ मुझे कोई मेरी बदत करो अब जान बहुत है बुड़े में देखो नर्सिमा उस आदी केशों की बातों में हाकेर कुछ घलत बत करना जाद के नाम पर पार्टी को तोड़ना खलती नहीं है क्या नर्सिमा देखो उसकी बातों में मत आओ वो पस लोगों को इस्तमाल करना जानता है मैंने तो तुझे ब कुछ नहीं जानता है और तुम मुझे नहीं जानता है इसका नाम है नर्सिमा शेहर का नामी कुण्डा इसकी एमेले बनने की खाईश है इसलिए होम मिनिस्टर के आगे कुट्टे की तरह दुम हिलाता रहता है अब जानता है नामस्ते शार्थ अरे नर्सिमा सब ठीक तो है रहां बाइसाब का वो उपर नहां रहे हैं यहीं रुको यह यह रुको यह आपको यह बात्रूम के अंदर में जाना डर जाओगे जानने के नामस्ते तुम हो काम होंगे और यहीं है वो होम मेनिस्टर आदी केशा तुमने खुश कर दिया मुझे बोलो नर्सिमा तुम्हिं क्या चाहिए वाइठ मनी ब्लैक मनी या फिर आलिशान फ्लैट यह सब यह सब नहीं चाहिए चाहिए के चाहिए में अग। एसेंबली में कोई खिलोना क्या और तुझे दे दिया मेरे बेडरुम में आने दिया तो क्या तुझे असेंबली में बुला कर मेरी जगे बिठाऊंगा ख्या तो बस बहुत हो गया राजनिती मेंने के लिए सिर्फ ताकत नहीं दिमाग भी चाहिए ओप्रेशन करने वाली चूरी से मर्डर कर सकते हैं लेकिन मर्डर करने वाली चूरी से ओप्रेशन नहीं कर सकते कर सकते हैं क्या तेरा अगर इतना ही मन कर रहा है तो अंदर एसी रूम में मीटिंग चल रही है पास दे देता हूं जाके देख ले कि एमेले मतलब पोजिशन नहीं पावर है पावर को हेंडल करना मर्डर करने जितना आसान नहीं है देख तू मेरी बात सुन तू सिर्फ मर्डर करने के लायक ही है चल जा कि आपने दो दिनों से कुछ नहीं खाया है मर जाओंगा ना चलेगा खून के कि क्यों मेरी अमिले बनने की ख्वाहिश थी इसलिए लेकिन वो चाहता है मैं बस हमेशा के लिए सिर्फ उसका हुलाम बनके रहूं तल्वे चैटता रहूं भाए होम मेने चड़ाए हैं हूं क्याक अथ सब्सक्रा नरसिमा अभी ले गुश्य में क्या भाई आप से कैसे गुश्सा हो सकते हैं आप फोन करते हैं खूद करते हैं खूद आ काफी सोचा मैंने राजनिती में अपनों के लिए कुछ नहीं किया तो फिर क्या किया और तू भी मेरे लिए अपनों से कम थोड़ी है इसलिए तुझे सीट देने का फैसला किया है कि क्या सोच रहो उस वक्त मैंने तुझे कुट्टे के तुरे भगा दिया और आज तुझे सीट देने के लिए राजी हो गया इसकी वज़ाय है मेरा बेटा ए भगवान यह तो पागल हो गया देखिए ना इसने क्या किया बढ़ो अंदर मता ना यह तो क्या है यह एंवीनिस्टर आब का बेटा और उनकी कमझोरी जो यह चाहता है वो इसे ना मिले तो यह कुछ भी कर सकता है मुझे पूजा चाहिए नर्सिमा कि बैहन पूजा चाहिए चाहिए कहाra मतलब कुछ गलत मत समझना notify चाहिए लिए कर्वाऊंगा तो तेरी बहन से हि कर्वाऊंगा नहीं तो पता नहीं हो हो जिद्धी कुछ भी कर सकता है एक यह उलाद मेरी क्या करों उसकिस बulating चीज के लिए मना नहीं कर सकता हूँ मेरी कमजोरी है वह अगर तुझे कोई अत्राज नहीं थो देडिमी बेहन को मैं अपनी घर की बहु बनाना भाई अंदर क्या कर रहे हैं बिरियानी ठूज रहा हमें ओ भाई साब हाँ बोलो अच्छा सा मोरत निकलवा कर आपको खबर करता हूं अशाबास तुझे मिल ही नहीं मिनिस्टर बनवा दूंगा लेवल चाहिए ना जानता हूं चलो मिलते हैं लेकिन अर्षी मां अगर कुछ कड़बड हो गई तो लेन नहीं होगे चलता हूं कोशलया कोशलया क्या हुआ कोशल मेरी लाडली बेहन कहा है पर पहले आप फूजा से तो पूछ ली जिए वह मेरी बात कभी नेंट आलेगी वह मेरी बेहन है कहां हूँ पूजा जिन्देगी को खुल के जीना चाहती है, माबाप के गुजर जाने के बाद भाई-भावी ही उसके लिए सब कुछ है, भाई की बात को कभी टाल नहीं सकती, ये उसकी कमजोरी है, हाई, पूजा, मुझे तुमसे कुछ कहना था, थरीजिक्स, रोल नंबर है, अहाँ, सीरियल नंबर, मुझे तुमसे कुछ कहना था, ये लाइन बोरने वाले तुम, इस कॉलेज़ के चछत-ीसवे इंसान हो, पूजा, पूजा सुनो तो, पूजा, मेरी बात तो सुनो, वैसे मुझे में क्या कमी है वैसा है, एक लौता बेटा हूँ, सब कुछ तो है मेरे पास अहां, I know शेखर, तुम मिस्टर परफेक्ट हो वैसे तुम्हारी होने वाली बेवी बहुत लखी होगी लेकिन मेरा होने वाला पती कैसा होना चाहिए, यह मैंने पहले ही डिसाइड कर लिया है ठीक है, कैसा होगा वो, वो छे फुटका होगा दस-दस को अकेली मारेगा शारुक की तरह डिम्पिल्स होंगे और उसके होट पिलकुल तुम पिच्चरे बहुत देखती हो ना पूजा अपूजा जरा मेरी बात तो सुनो कौन है तू मेरे भाईया कॉलेज में हीरो बनने आया है आइम सॉरी सर पूजा और मैं तूर मेरी बात तो सुनिये मैं जानता हूं तू मुझे कभी मना नहीं करेगी इसलिए हो मिनिस्टर के बेटे से तेरी शादी देखी बहुत बड़े घर की बहु बनने वाली है तू तेरी वज़े से मेरा एमले बनने का सपना सच होने वाला है पूजा लेक्षा का टाइम हो गया है ओ तू क्लासे जन कर रहा है क्या कर रहा है मेरी बेहन की शादी हो मिनिस्टर के बेटे से तही हुई है आप अगर कोई पीस में आया ना तो उसकी खायर नहीं है नची कर रहा हो नहीं है नहीं है दोका तर को पीस की की बेप्टा सब दोखने प्रश्टर कोई दोखने की यहार इंज है तो भरहुज वश्वबकर रहा है कि अ कि अपिए भूब अहाओ जाओं अए भूए़ हाओं अएजिए। कर दो प्थार उंग कर दो प्रुब्सकाइ कर दो जो प्रुब्सकाइ कि आम तोर पर ऐसे वक्त में सब लोग ताकत का इस्तिमाल करते हैं लेकिन अपना हीरो अच्छी तरह जानता है कि ताकत कहां इस्तिमाल करनी है और दिमाग कहां इस्तिमाल करना है थोड़ा तेज चलागे ना वो लोगा रहे है क्या हुआ पेट्रोल खत्मों के अरे तो भर के आना चाहिए ना अबे तू मुझे सिखाए का नीचे उतर है सुन भै लड़की को या बैज या अदमी के शकल में डैनोसौर को न है यह लोग मेरे पापा के पास बॉक्सिंग सीखते है एक काम कर तुई लोगा समल मैं पेट्रोल लेगा था हूं अरे वो इतने सारे तो एक काम कर फिर कल्टी मतलब अरे भाग ना पकड़ा उन लोग इस तरफ इस तरफ तुम ठीक तो हो ना चला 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 कौन किसको बजा रहा है खुछ समझ में नहीं आ रहा हूं तुम ठीक तो हो हां परिख लेगा हूं बहर आजो वो चले गए अब उल्टा क्या कर रहा है सिद्धा हो जल्दी करो क्या टाइम वेस्ट कर तकला फिर से आगया इतने सारे लोगों से लड़ने से अच्छा उस टकले से जाकरने पड़ते हैं चला यह डाइनासौर तो अपनी वाट लगा देगा इसको बाद में देखता हूं जोड़ मुझे कमीने छोड़ दे अच्छन में रोमैंस क्यों कर रहा है तपड़ मुझे की चाटा मारा है अगर बचना है तो अलग भागना होगा एक काम करो तुम लोग इस तरह भागो मैं उस तरह भागता हूं अगर बच गए तो हम लोग सीधा नाके पर मिलेंगा आचीक है मैं इस तरह भागने वाला हूँ मेरा पीशा करो अब इसे तो कि अचीए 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 जाजी शेहर का चपा-चपा ढूढ लिया उनका कहीं पता नहीं चल रहा है संभाली अपने आपको ठोवी यहां क्यों ले आई यह तो मेरा घर है पुल्स टेशन जाना मुझे पसंद नहीं तुमने हम दोनों को धोका दिया है तुमने अपने माबाप को धुका दिया मैंने तुम तोनों को धुका दिया अरे यार आश्रवाद दीजे सर अई शादी भी कर ली क्या यह क्या मेरा कॉलर फकर लिया यह घृत कॉलर है सर जिसका पकड़ना चाहिए वो तो वहां पर घड़ा मैं आपको ही कुछ गुरू मानता हूं और आप जैसा ही मशूर वॉक्सर बनना चाहता हूं में जूनियर कुछक्सर्य हूं तुने हमारे घैत को बचाये इसलिए मैं तेरी मदद करूगा बोल क्या चाहता है जब मदद चाहिए होगी तब जरूर आपके पास आऊंगा सर अब मैं चलता हूं ठीक है अब यह तुने क्या कर दिया अब तुनों लोगी फैमली नहीं देखी पूरा परिवार केक बॉक्सिंग जानता है एक एक का साइस बना देखा अब सब मिलकर तो थे चटनी बना देंगे इसलिए प्यार कर नहीं प्योर की बकवास मत कर उसके लिए मिरा पास टाइम नहीं है त्यौर का मतलब क्या होता है खाना खाना आघूमने जाना और उसके बाद अन्ट मैं बिल भटना पता भी नहीं चलेगा कप एक घंटे बाद पकड़वाता तो चाय पिलाते पाच घंटे बाद खाना खिलाते एक दिन के बाद पकड़वाया तो मॉमलक गर्म हो चुका था अब फायदा होगा किक बॉक्सिंग लेकनी गलत है ना प्यार उनका फायदा मेरा जंग उनकी जीत मेरी उन्होंने दूद की र जी सर अच्छा अच्छा ये बात है ठीक है तो मुहृत निकल वालेते हैं ओके बिटा अंदर चलो सुनो वहां एक फाल तू बॉक्सर बैटा है उसको बोलो उसका बाप बुला रहा है लक्ष्मी लड़के वालों को अपनी लड़की पसंद आगे मुहृत निकल वाले को कह देखे न माजी आपका बीटा क्या बोल रहा है वहां बिचारा वो भी मेरी तरफ बदनसीब है बूब लग लगी है लो लार्ट साब आगे मुफ्त का खाना खाने देखते ही ताना मारना शुरू कर देते हो बिचारा अभी अभी तो घर आया है हमेशा इसकी तरफदारी कर अगर ऐसा करेंगे तो हमारी खांतान की का इसात रहेगी मैंने तुम्हें कभी बेटे की तरह नहीं समझा मैं तो तुम्हें दोस्त ही समझता हूं अरे दोस्त पैसे देते हैं गिफ्ट देते हैं फिल्म दिखाते हैं घुमाते फिराते हैं आज तक इनोंने क्या किया मैंने कभी नहीं सुद्रेगा यह क्या है कि यह तो बहुत स्मार्ट है यह बहुत स्वीट है यह बहुत क्यूट है चाचु बहुत शाने मामला फोटो तक आ गया मतलब बात काफी आगे बढ़े अच्छा सुनो उसे पता नहीं चलना चाहिए कि हमें सब पता है हम तब तक कुछ नह आकर नहीं बताता चिट्टी यह जहां मिली वहीं रख तो किम्हां कमाल का है उसकी हाइट किस्की केकड़ी की नहीं चुया की इतनी पसंद आई कैसी बात करें है लादी तो मेरा फेडरेट है मालूँ कितना बोला बन रहा है हां माजरा क्या है खुल के बता पिता तुम सब मुझा कुछ समझ में नहीं आ रहा है हलो एक मिनिट अरे सुन किसी लड़की का फोन है कुछ जरुरी बात करना चाहती है हलो सर मैं अवनी फाइस्टार फोटो स्टुडियो से बूल रही हूं गलती से आपका फोटो समझ के मैंने किसी और का फोटो आपको दे दिया अगर आप बुरा ना माने तो फोटो लटा देंगे तो इसमें इतना टेंशन की लिए रही हो कुछ नहीं सर यह लोग बहुत खद सुरी सर यह लीजिए इस बार तो मेरे फोटो है ना आप ही चेक कर लीजिए अल्राइट थैंक्यू सर थैंक्यू एक गुबारा कितने का है पांच दे सर अरे रहे लगता है फिर पेट्रोल ख़तम हो गया है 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 हलो कौन सा एरिया नेकलिस रोड जब देखो तेरा पेट बॉक्सिंग के नाम पर सिर्फ इदर घूमता रहता है कभी-कभी पेट्रोल भी चेकिया कर अब लेक्चर देना बंकर और चुपचाब यहां पर जल्दी आजा जिसको देखो सुना था भाईया भाईया एक आइस क्रिम लेलो ना अच्छा सच बोल रहा है धन्ना कर रहा है मैं सच कह रहा हूं सुबह से एक भी आइस क्रिम नहीं भी की ठीक है तुने मुझे एमोशनल कर दिया अपनी मां का नाम लेकर मां बहुत जरूरी चीज होती है यह ले पैसे उसका इलाज करवा मुझे फोकट में नहीं चाहिए एक आइस क्रिम लेलो ना भीया खुदार कि एक आइस क्रिम बची है दीदी लेलो ना मैं छुट्टा लेकर आता हूं हेलो पूजा कहा है तू मैं तो पाक के पास हूं तू कहां पर है मैं पांच मिनिट में आ रही हूं क्या हमेशा लेट करती है जल्दी या मेरी होने वाली डॉक्टर बहु कैसे है नर्समा बिल्कुल ठीक है एक्जाम नजदीक आ रहा है ना इसलिए मन लगा के पढ़ रही है पुझा के डॉक्टर बनने के बाद लंडन में बड़ा सा हॉस्पिटल खोलेंगे लेकिन ध्यान रखना आज कल के यह बच्चे प्यार है अपनी लड़की समझदार भी होगी ना तो भी लड़के उसे बहका कर उड़ा ले जाते हैं क्या हुआ नर्समा मेरी बातों का बुरा बन गया है मैंने कुछ गलत तो नहीं बोल दिया ना नहीं यह लो दीदी नहीं रहने दे तूहीं रख ले नहीं दीदी उस भाईया के आईडिया की वजह से आज सारे आइसक्रिम बिग गए लीजे दी अरे वैंकी यह ले तेरा पेट्रोल आज की जो फिल्म थी ना बहुत कमाल की थी सॉरी हां मैं तुझे साथ लेकर नहीं गई बुरा मत मानना हां वापस आकर पूरी कहानी सुनाती हूं यह क्या भाईया आज मुझसे पहले खाने बैठ गए बहुत भूख लगी है क्या स्टॉप शुरू करने से पहले प्रात्ना करते हैं वो भी भूल गए आप चलो कर लेते हैं क्या हुआ ऐसे घूर क्यों रहे हैं तीखा लग रहा है क्या कहा चटनी तीखी है आपको तो तीखा अच्छा लगता है ना नेकलेस रोड गई थी ना अरे आपको कैसे पता तुम्हारे साथ कौन था फ्रेंड आप ऐसे क्यों पूछ रहे हैं देखो पुझा तुम मुझसे जितना प्यार करती हो उससे कहीं ज्यादा मुझे तुम पर बरोशाैं उस पर उसे को तोड़ना मत अरे अरे लिए अरे खाना तुखाई यह ओक नहीं रहने दो पूजा कोई पाइदा नहीं तुम्हारे भाईया का गुस्सा आजकल कुछ ज्यादा बढ़ गया तुम खाना खाओ सब लोग अपनी अपनी चपल गाड़ी में रख दो नहीं तो पैसे देने पड़ेंगे क्या दादी क्या बच्चा पैदा क्या मंदिर में भी कंज बढ़ गवान कऊ उनको चड़ाने से पहले खाया तो पाँ लगेगा उनको चड़ाने से पहले खाया तो पाप लगेगा चड़ाने बाद जुसकी चटनी बना कि होटल में भी रहा साट में चले में ब्लोग यहां भी मे टोर्ब्रर के वहां möglichst मैं इस सुम्रे में भी कड़ी धूप में नारियल बेचकर घर चलाती है मना करने पर मानती नहीं है अब आप भी बताइए क्या करें आप थोड़ी देर आराम कर लीजिए तब तक नारियल मैं बेचता हूं तुम क्यों तकलीफ उठा रहे हो बेटा तकलीफ कैसी नारियल बेचना दासी भूत समस्त देववनीता मुख्ष देत सरवदा शीगण बताया नमून महविभावा मामा वो देखा देखा आपने वेंकी का बड़े है इसलिए हमसे पहले आकर पुजा कर रही है हाँ बहुत सास्ट है हाँ तुम बहुत खुपसूरत हो और आवाज भी सूरीली है तुमारा नाम क्या है पुजा साड़ी बहुत सुन्दर है कहां से ली शॉपिंग मॉल से दादर से या बेंडरा से सांड़ क्रूस से मेरे बेटे के लिए तुम पर्फेक्ट हो एक बार बैंकी के साथ घर ज़रूरा ना बेटा पुजा लगता है तुम्हारे भाईया आ गए कोई शुब दिन दे कौन थे यह लोग मुझे नहीं पता भया मिल तो ऐसे रहे थे जैसे बहुत अच्छी जान पचान है वही तो मेरी भी समझ में नहीं आ रहा चलो चलते हैं आरे पूजा तो खत्म करने दीजिए नीचे तुमारा इंतिजार कर रहा हूं जल्दी आओ अलो नारियल लेलो मीठ तो यह न हमस्ता तो यहां कृख कर रहें नारियल बेच रहा हूं जीन पहानकर मैं नारियल बेच हूं यहीं जानता भाभाब हूं यहां क desaf18 पूजा यहिए न समर्न में टूंने अषिए ब्लिक हो उताग् करता हूं आपने पता चलिने को को अधिया ना उन्व जो करने को त intervenal जबास चलिए चलते हैं ठोल अ से किया ढून रही पूजा मां की दी हुई सोने की चेन नहीं मिल रही भावी भावी भावा को पता चला तो चिल लाएंगे मुझे डर लग रहा है अरे यही कई होगी मिल जाएगी भाव्या आल दे बेस्ट इस तरह मुफ्त का खाने से कुछ नहीं होगा बॉक्सिंग में जीत क कि देखा भावी पूजा बेटी कित्ती टेंशन में अकसर प्यार में ऐसी ही बैचाहनी रहती है मुझे मालू है यह शायद उसे पता चल गया होगा कि आप उस लके से मंदिर में मिल चुके हैं क्या हुआ पूजा कुछ नहीं भाईया उस साले को तो मैं छोड़ूंगा नहीं वह रहता कि देर है यह यह ना इसे ही ठोकना है बॉक्सर है क्या साला गुट इवनिंग सर्व गुट इवनिंग मुझे यह मौका देने के थैंक सर्थ तुमारे लिए इतना तो मैं कर ही सकता हूं लेकिन जहां तक सिलेक्शन की बात है वो तुमारी काभिलियत पे है मुझे यकीन हम अपने आपको जरूर साबित करूंगा ओल दे बेस्ट थैंक यह कोने लुखा बोल रहे हैं तुम लोगों को इससे मिला है नहीं यह डाइनसौर है अपने जुरासिक पाक से चार साल से चैंपियन हूं मुंबाई दिली इंद और इन सब जगह में जीत के आया हूं मैं साला मेरे से लड़ेगा तु चलाट अगले राउंड में हिस्सा ल आठी जएंड को और ऐंकी सुना अगर तु जीत यह तो अनुटि पाइटी नहीं मतलब नहीं होगी उस लड़की को भूल जा रहा है कौन सी लड़की कैसी लड़की हमारे भाइकी पर होता तो दäll को देखता हूं से सब य को बाद मैं देखता हूं हाब के मारे भीगी विल्डी की तरह भाग रहे तरफ है मैं पर आख हो पर वह का आख एक! एए एँ एए! कि एए एए एह! कि एए!! एए हो? झाल झाल पूराओ लोटे मेंक्राओ नावर लोटे ने टेया अब यह अब जाए है कर दोड़े के डिया को तो अब जाए है अब कर दोड़े हैं अब आइ अब हम एग जदी चलिए यार कोंपटिशिंग खत्म होगया यार जल्दी कर तर्फ सर में आ गया आने में ती देरी क्यों हो गई अग्स्टीमली सॉरी सर अब मैं कुछ नहीं कर सकता मेरे अकेले से कुछ नहीं होगा अगर बॉक्सर नहीं बन पाया तो मेरे जिन्देगी किसी काम कर किसी पुलिटिकल लीडर की सिफारिश लेकर आजा तब मैं कुछ कर पाऊंगा ठीक है पाय उसने हमें किसी गन्ने की तरफ चवागर दूख डाला वो सबको फीट रादा तो तूख यागर रादा आपको दिख नहीं रहा बाई सबस्ते जादा उसने मुझे ही मारा यह तो पक्ता हो गया कि आपकी बेहन के साथ उसका कोई चक्कर है वो आपकी बेहन को ज़रू तीस पैंटीस चालीज चलो लाइन में खड़ा रहा लाइन में आओ नमस्ते नमस्ते इंस्पेक्टर बने के लिए सिफारिश एक लाग कैस लायो ना लायो सर कहां से आयो तुम कोला बासे तो फिर पांच लाग लगेगा इतना क्यों सर अरे वहां के लोग बहुत पैसे वा अगर मेरा यह काम हो गया तो सर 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 मिनिस्टर से मिलना और तो यह सब लोग क्या सरकस की टिकेट के लिए खड़े हैं चल जा लाइन में लग ठीक है सर तुम्हें कह रहा था कि है सब हटो हटो हमारे सार आ रहे है अज का क्लेशन कितना है पांच लग सर बैंक में डाल देना जी सर नमस्ते मंत्री साब बिल्कुल मंत्री लग रहा हूं लेकिन नई मैं उनका प्य हूं तो फिर ये कोन है ये मेरा प्ये यह लाइन में खड़ाओ के पैसा पर देना शर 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 पैसे बर दिया पैसा बरने वाला मुझे बहुत अच्छा लगता है लाइक यू मैं जो भी बोलता हूं सिर्फ सुनने का ओर एक्टिक नहीं करने काम क्या बता मैं किक बॉक्सर हूं सर तो मुझे मारेगा क्या कैसी बात करना सर बॉक्सर बनना मेरी जिंदगी का मकसद है क्या बुझे सोशल वर्कर समझ रखा है या तुम्हारा को रिसेदार संजा है निकलो यहां से एक लोस्त तुम लोगों ने मेरी इंसल्ट किये इसके सजा क्या है पता है श्राम को इंपोर्टेट स्कॉच बॉटल लेकर मेरे घराना गो कम वेलकम साथ में पच्छीश हजार कैश लाना ओके एक मामुरी पिये का इतना अली शान बंगला अरे हां गरीबु का पैसा लूट-लूट कर बनाया और क्या यहां पर पार्टी करने में बहुत मजाएगा पकपन करो मेरे घर को बार बना दिये तुम लोगों मेरे लिए लाने को कहा था तुम लोगों को पिने के लिए नहीं यहां बैटा था तुम लोग मिलके पिएंगे ना सब लोग मिलके पिएंगे तुने पिना शुरू के तो हमारे लिए गंटा बचेगा चोटा हाती है तु कोई बात पता है बीस साल से सोलो ट्रिंकिंग करता हूं आप भी न आज हम छोटे लोगों के साथ पी लेंगे तो क्या जाएगा आपको प्लीजिए नौट जाए इतने रिक्वेस्ट कर रहे हैं इसलिए पी रहा हूं तुमारे साथ वरना मैं तो हमेशा के लाइए पीता हूं लेकिन ऐ तो कुछ अल्ला की मज़ा है खरीदने वालों को सजा है तुमने बिल्कुल सही का उसी में तो असली मज़ा है यह तो कुछ भी नहीं है सर आपको और मज़ा दिलाने के लिए हम लोगों ने तक दिना दिन का इंतिजाम किया सब्सक्राइब मतलब आइटम सर आइटम लोग नौ तो घर में मैडम है इस लिए मना कर रहें किया इस एडम के नसीब में मैडम नहीं मतलब अवा के लिए रहे अरे वो तो किसी मर्द के साथ भाग गया हो कहीं दूस्ताना टाइप तो नहीं है न है यह सब का फालतू बख्वास कर रहे हो मैं बैचलर हूं सिल क्यिकर रजेश आ या लिए करता था तब अंजली रोज मेरे लिए प्रोटीन शेख लाए करती थी अरे वार क्या सबरदस्त मसलभ नाए है मैं तुम्हारे लिए प्रोटीन शेक लाई हूं हां थैंक यू वेरी मच दुनिया की हर लव स्टोडी की तरह है हमारी लव स्टोडी में भी एक देड़ फुटिया विलन था बत तभी इसके मेरी बेटी को छोड़ दे वर्लों मैं तरहे टुकले टुकले कर दूंगा सर मैं अंजले के बिना एक पल भी नहीं जी सकती है पर मै अंजले के बिलकुललत कर और अपना अनटक बन कर मेरी बेटी साथी महले से थाई हुई है और अगले हफते है उसकी शादी रहोगी हुआ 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 है अब शादी में खाना खाया और डकार मर के आगे उसके बाद उसके बाद अंजली मुझसे दूर नहीं रह पा रही थी इसलिए अपने पती की पास मुझे पीए की नोकरी दिलवाई मेरी अंजली ने अंजली मेरे अंजली की कितनी तारीफ करूँ वह गुलाबों से बनी जले भी थी जरा उसे देखो कितनी खुमसूरत है हम दोनों जैसे विस्की और सुड़ा की तरह मिल जूल कर रहते थे देखो मेरी अंजली को देखो आग खोल कर देखो अंजली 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 यह प्यार का चकर दुनिया में किसी को नहीं छोड़ता है अंजली अंजली मैं कहा हूं यहां कैसे आगया जरूर दारू ने लोचा किया दो राउंड के बाद दारू ने मेरी वाट लगा दी लगता तो ऐसा ही है यह उट रहे है यह क्या लॉंस अवल के रखा है क्या टली होकर सारे सोग है कभी ने यह रात को नशे में मैंने क्या-क्या बग दिया क्या को चाहिए ठीक है इतना डीटेल में पताने की कोई जरूवत नहीं है अब दभा हो जाओ यहां से अचा सर फिर सैसी मस्त बाली पार्टी कुछ ने चल दभा हो जाओ यहां से सब्सक्राइब कर दिकल कल ऑफिस में आके देली के बारे में अंजली के बारे में जाना है जारो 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 पताने कल रात को नशे में मैंने क्या-क्या बग दिया कि एरामा ए कृष्णा भी हैं अरे यह क्या बैटे सुवे तुमने अपनी दारों की दुकान खोल दी सुवे सुवे ने रात से ही पी हर्हा हूं ममी मैं कॉलर जा रहा हूं को जा रहे लेकिन तू तश्मिल फेल है मैं यह मिलने जा रहा हूं लेकिं पوسट टाइट funk doisydd हो जाना गलत हैu मेरे माप बढ़े ने कभी मुझे टोका नहीं तुखोन होता है ना बेटा-बेटा है पोडी है वाशन दे रहा है और अब और कब तक मेरे लिए कोई रहोगे कोई सेकेंड हैं लड़की देखकर शादी कर लो नहीं अंजली नहीं मैं अपनी पूरी जिंदगी इसी तरह कुवारा रह सकता हूं लेकिन तुमारी जगय किसी और को नहीं देख सकता हूं राजीश क्यों क्या कुसर हो रही है कुसर पूसर कुछ नहीं है सार मैंने का वेरी सिंपल पते के मरने के बाद बीवी को मिल जाएगी फोकट की सला बहुत हो गई अब चलो मेरे साथ अब तुम रावडी शिटर नरसीमा नहीं मले कैंडिडेट नरसीमा हो अपोजिशन पार्टी वाले हमेशा हमारी गलती का जंगली कुट्टे के तरह इंतजार करते रहते हैं दो महिनों बाद इलेक्षन आने वाले इसलिए अब तू गांधी जी के तरह शांती बनाए रख आखिर तू जद सिफारिश मिल ही गई कम से कम इस बार टाइम पर आकर पारिसिपेट करना जरूर आउंगा सर्थ अल्ट बेस्ट थैंक यू सुर्ट यह कमिना यहां पर क्या कर रहा है कौन ही यह लूग अभे यह यहां का सबसे बड़ा गुंडा है इससे तुम्हें पहले भी मिल चुका हूं तुम इसे मिल चुके हूं लेकिन तू और यह एक नंबर का पागल है कि इस मैगजीन में किसी को भी चुल्ले में तेरे लिए सेट कर दूँगा कोई भी लड़की लेकिन मेरी बहन पूजा को भूल जा क्या सेट कर देगा तू दला ले क्या अब इसी को बोलते हैं के खोदा पाड़ और निकला दला मैं यूहीं डर रहा था यह तो टटकुंज को कोई लफटा नहीं करना चाहिए कोई फरक ने कोड़ाएं के हमेले बनने के बाद सबसे पहले इसी कुड़ाएंगे हाँ अब दोगा तुझे अब चल निकल आज़े सुबा सुबा पका मत दोली मार देगा पागल घनजाय लगता है यह पूजा कोन है वह बंद कर कुछ ना कुछ घड़बड जरूर है बात बात पर बंदूक निकलता है पूजा का नाम लेता है उससे ना मिलने की धंकी देता है लगता है इसे कोई घलत फैमी हुई है मुझे कोई और समझ रहा है मुझे बर्दे मनाना अच्छा नहीं लगता है तुभी ने एकदम बोर है बर्दे सलीब्रेशिन में बहुत मजा आता है क्या हुआ है हम लोग यहां पर क्यों आ गए तुम इन लोगों को जानती हो क्या अरे तुझे पता नहीं यह एक बहुत बड़ी मेंटल फैमिली है अब देखना कि यह मेरे पास आके कैसे बरताब करते हैं देखना कैसी हो बेटा अरे बिल्कुल ठीक तो लग रही है ऐसे अचानक यहां कैसे आ गई हमें सर्प्राइस देने ने ना बर्दे केक और करने गौतम पता वो लड़की कौन है मेरी होने वाली केक बहुत स्पेशल बनाओ नहीं केक स्पेशल बनाओ खुशी के मारे क्या-क्या बोल रहा हूं मैं हमारा किचन दिखाती हूं अरे नमस्ते तुम पूजा हो ना कैसी हो बिटिया पूजा तुम्हें अपना रूम दिखाती चलो एक मिनिट यह मेरा रूम है कैसा लगा अच्छा है लेकिन मुझे क्यों दिखा रही हो और इसलिए उसका रूम देखना है उसका रूम सबच करना चला चला क्यों रहा हो पेट्रोल खत्म हो गया अभी लेकर आ रहा है ना मेरा दोस्त अलो हलो भाईया कहा हो तुम यही डीजल तक पहुंचा हूं धिरे धिरे पेट्रोल भी आ जाएगा कहीं पे वियू तुझे क्या है घर पे बर्देगल आई है अरे तो उसको बीटा के खिला वेफर खिला मैं क्या करूं उसमें चल फोन रख इसे बात करने की तमीज ही नहीं है तुम बुरा मत मानना वैसे व मुझे सुकून मिला पहली बार तुमारे भाई ने कोई अच्छा काम किया है यह लड़के उसके लिए पुझा अपनी बेहन से बहुत प्यार करता है यह वो तो इसकी जान है जान पुझा कहा है कई नजर नहीं आ रही है पुझा यहीं कहीं हो गई और क्या यह लोग आ कैसा है कि भाई की क्या जूरत है ऐसे बर्थेटे बनाएंगे ना है गोली के बना बंदूक और केक के बना बर्ड़े की कोई कीमत नहीं रहती है अरे बाई सुलिए तो अब जान बहुत है इसलिए मैं आपको मना कर रहा था दर्सीमा कहा हो तुम अरे की कैसे क्यों खा रहा है यह आपने क्या किया आपकी सेफटी के लिए चेक कर रहे थे कहीं केक बीजहर दाओ इससे टेस्ट कर रहे थे हैंना वही है क्या बात है एंगल अब भी मुझे यकेन नहीं हो रहा कि हमें इतना बड़ी अरिश्टा मिला है हमारी लड़की बहुत खुशनसीब है अरे हमारा लड़का भी तो खुशनसीब है मैं अभी है पिताजी हाँ हमारा लड़का थोड़ा शर्मीला थोड़ा नहीं कुछ ज्यादा ही है तो क्या हुआ हमारा दूसरा लड़का ट्रेन से भी तेज है लेकिन किसी काम का नहीं यहां फंक्शन चल रहा है मिठाई लाना भूल गया अब लाने गया है सची तो कह रहा हुआ है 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 सब थोड़ा ड़ो है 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 क्या हुआ मुराद भी पक्का कर लिया अब तो तुम खुश हो ना हम एक दूसरे से प्यार करते हैं यह बात किसी को पता चल गई तो अरे शादी के बात सब बता देंगे हैं हमें बताने की जरूरत नहीं है बच् जिल्की से भी ज्यादा तेज निकली कि फिस ने दिया था मैंने दिया साले दो कौड़ी के केक बेचने वाले तुझे मेरी बैंद चाहिए क्या तेरी तुम एइए तू कोन है मैं इस घर का होने वाला दामाद जिस दिन तू इस घर में शादी करेगा उसे दिन चुझे मैं सिर्फ एकी बार चांस देता हूं लेकिन उसे कई बार दे चुका हूं इस नर्सिमा से पंगा लिया तो सब को चला दूँगा अंदा मेरी बेहन की तरफ देखा ना या आसपास नजर भी आया तो हत्प कर दूँगा चलो आप कि अधिया है यह क्या कर रहे है जवान लड़की पर कोई हाथ उठाता है क्या मैं इसे बच्चा ही समझ रहा था लेकिन पता चला कि यह जवान हो गई है कि चछीज की कमी थी तुझे नहीं दिया मैंने तुझे विश्पन दो अब गुषा कर देता तो तो आज मुझे नहीं देखना पड़ता है मुझे लगा कि हम दूनों का कुन एक है एक नेक दिन तुझ समझ जाएगे लेकिन उम्मीद नहीं थी कि तु ऐसा काम करेंगे एक बार मेरी बात तु सुनिए भाया बस करो पहला ही तुम पर भरोसा खत्म हो चुका है अब कई ऐसा नहों कि मैं तुझा ही खत्म कर दूँ जाओ जाओ पूजा पूजा सुनो तो चाचु चाचु यह सब क्या है बेटा कुछ गुंडों ने आकर दादाजी को मारा बेटा जी यह सब किस नहीं किया विश्वास नहीं होता तेरी वज़े से तेरी बेहन की शादी तूट गई कि हम दोनों आज तक दोस्तों की तरह रहते आए इस पर मुझे घर्व था बिटा जब भी तुम कुछ गलत करते तो मुझे लगता कि आजकल के बच्चे बस ऐसे होते हैं लेकिन तूने हमारे घर की इससत को आज मिट्टी में मिला दिया लेकिन पिदा जी मैंने कुछ नही मैं तेरा बाप अज नहीं चाहिए तेरा बाप अज मर गया चुप रहे हमें उस नर्सिमा की बेहन नहीं चाहिए है यह जब तेट आज जब दोबना है शेटिए कि अ है हुआ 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 है प्यार में धोका खाया या एक्जाम में फेल हो गई है ऐसी छोटी छोटी बातों पर क्या खुदकुशी करते हैं वैसे आज के लिए फैशनी बन गया है खुद तो मर जाते हैं बाकियों के बारे में एक पल भी नहीं सोचते के उन पर क्या बितेगी मा बाप दोस्तियार सब क को छोड़के चले आते हैं मेरी जितनी प्रॉब्लम्स है ना उसे दब से मुझे दस बार खुदकुशी करनी चाहिए लेकिन मैंने की नहीं ना है कहां तुमसे मतलब इदर से तो चली जाओगी फिर ट्रेन या बस के नीचे आके मर जाओगी कलग बार में खबर चपीगी ए उस लड़की की जान मैंने बचाई क्यों नहीं यह बात मुझे जिन्दगी भर खाती रहेगी यह सब सद्मा मुझे नहीं चाहिए एक काम करता हूं पुलिस को बुलाता हूं वो ही तुझे देख लेंगे ऐसे मत करो प्लीज कि वे कौने में कि अच्ट कि अच्ट कि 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 तेरे बास या रहा था तुम टेंशन मतले ना यह सलब पागल है इसके साथ पुराना हिसाब चुकता करने हैं भाया पूजा क्या हुआ बच्चों भाग रहे थे का भाग रहे थे कि कि रुक यूँ गया भागो ना भाया कि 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 तुम्हें खलत फैमी हुई है मैं इसके साथ कि भाया भाया मैं उसे नहीं जानती उसे छोड़ दीजिए प्लीज मैं बोल रहा हूं कि पहले मेरी बात सुन ले तेरी बेहन और मेरे बीच कुछ नहीं है समझा कि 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 भाया मेरी बात पर यकी कीजिल भाया कि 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 झाल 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 का थाना गोली मार दूंगा येले मार दी झाल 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 जलन्दा जानतिया यहीं न तो अंजाने में उसकेसाथ नेकलेस रोड पर आइसकरीम खा रही साथ य比較 आ." यह सब जूट है बहिया यह जूट नहीं बिलकुछ सच है और अब मुझे तवारी कोई भी बात नहीं सुननी है अब मेरी बात सुनो तोहारी शादी हो मिनिस्टर के पेटे के साथ थै कर दी अब तक तुम पर भरोसा था इसलिए नहीं बताया था अब एक भाई के हग से बता पाल दिया है अच्छा हुआ गोली बाई तरफ नहीं लगी तोड़ी देर में होश आजाएगा ऐसे मत रो पूजा कब तक रोती रहोगी दो दन से तुमने कुछ खाया भी नहीं अब रोना बंद करो मैं कुछ नहीं जानती भाबी मैं तो उसे जानती तक नहीं पता नहीं भा जरूरत निकालने को कहा था लेकिन पंडित जी कहते कि कोई मूरत ही नहीं इसमें पंडित की क्या जरूरत है भाई आप जो डेट फिक्स करेंगे वही अच्छा मूरत होगा क्यों देखा नर्सिमा जी आपको कितना रिस्पेक्ट देते हैं जरूरत पढ़ने पर यह ग्रहो रोली नहीं होना कैसे भूल सकता हूं चोटा बच्चा का भी रोना भूल सकता है क्या मैं भी वैसा ही राजेश अंजली उपर वाले ने सिर्फ मेरे साथ ही ऐसा क्यों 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 मेरे साथ ही क्यों कभी-कभी ऐसा हो जाता है राजे यस मैं जानता हूं अंजली कोई बात यह नहीं हो सकता अंजली क्यों यह कुत्ता वहां भी आ जाएगा अरव आरव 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 सर देखा कैसा भौकरा कुत्ता कहीं का बॉलिए सर आने वाली सुला तारीक का मोरत निकला है शादी एकदम धुंधाम से होनी चाहिए ठीक है सर मीडिया सारे चैनल वाले पूरा स्ट उससे मेरे दिल की बात सुन ली फोन दीजिए एक मिनट रुक हां बोलो पूजा पूजा नहीं तेरा बाप बोल रहा हूं सब्सक्राइए तेरे हिसाब से मैं ही तो तेरी बेहन का फ्रेमी हूं इतनी जल्दी भूल गया कमीन है तो अभी भी जिन्दा है कमीन है तेरा रहा है कि आखता है संद की सिर्णान कि कुछ नहीं सबसे बड़े गुंड़े की बहन को उठाल ङॉरंकी तुन्हां को खिला देगे उस्से में मैं अब रखूंगा को समझ में नहीं आ रहा है हां मुझे जबर्दस जगा पता है किसी को पता नहीं चलेगा तो हौँ यह क्या मैंने का यां ताक दिन करना बना किया रेख को यह यह तुम-द्र कर दो êtes प्लीस में गर थो सुपिर पहर सोहिए अ depends हम नहीं के सोली है सुरी है प्लीस को भूला हुब तुमहें अंदर गर दूंगा अब बाहरा थाognnob यह घर है कोई चिंदी लॉज नहीं है सर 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 वेंकी एक बार हाँ कबड़ी खेलने पूना गया था पर यह तो बॉक्सर है ना वहां उसने लड़की की चान बचाई और फिर उसी लड़की से इसे प्यार हो गया अब उसी राक्षा से बचने के लिए आपके घर आया सर यह कह का किया इस बीचार का इस बीचेर के लिखा हुआ उसका नाम कैसे भूल सकते थे सर कैसे तुम लग मुझे ब्लैक्मेल कर रहे हैं हमारी प्रेम कहानी की मदद करने के लिए मुद्द ए नई करूं का तो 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 मीनिस्र के बच चले क्लेए तक है कंजकरी वह घ driver म मुम on sat मैं मदद करने करने करें तयार हुं है शायद उसे पता नहीं है मैं मदद करने वाला हूँ इसले हैली समय इसके आवाज से लग रहा है कि यह घबराई हुई आ हुए प्लीज कि वो बाइक से घर गई उसके दिमाग पैठ चोट लगी और वो सटक गई इसका क्या मतलब है इसका मतलब वो पघल हो गई ऑन से बाहर निकालिया कानो तुम नरसिमा की बहन हो मतलब हो मिन सब्सक्राइब कंफाम इसका तीमंग सब्सक्राइब आधी एप अधी मुझे भूर रखने से भी गई है नहीं हो रहा हूं एक बार फोन करके कंफर्म कर लेता हूं हालो नमस्ते सर मैं हो मिनिस्टर का प्या है राजेश बोल रहा हूं सर बोलिये आपके बेंद घर पर यह ना सर तो क्यों पूछ रहा है आजय बापु ने पूछने के लिए काया था पूजा कर रहे हैं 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 प्यार करके पागल हूँ तुमने पागल से प्यार किया नसीब का खेल है अपना ख्याल रखना कि अच्छा कि अच्छा कि साले सब अंदर छुप गए उड़ा दो सब को उड़ा दो एक भीनी बच्छा चाहिए समझे क्यों मेरे घर पे हामला करने के लिए पहुचा है अगर मेरे घरवालों में से किसी एक को भी छुआ ना तो यहां तेरी बहन के साथ सुहागरात मनाओंगा क्या चाहिए तुझे बोलने क्या चाहिए तुझे एमेले बनता देखना चाहता हूं साली मेरे साथ गेल रहा है तुझ गेल तुझे यह है तुझे कर रहा है अगवान समान मेरे पिताजी के उपर हाथ उठा कर गलती की परिवार कि रोजी रोटी का सहारा कॉफी शॉप को तोड़ कर तुझे पिरसे गलती की मेरी बेहन की शादी को तोड़कर उसकी जिन्दगी बर्बाद की मेहनत करके बॉक्सिंग चैंपियन बनने के मेरे सपने को जकना चूर कर दिया तो मुझे गोली मारके तूने जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती की इन गलतियों को सुधार ले वरना इनकी सजा तेरी बहन को समझ पमुक्त करती तो सजा जरूरी है क्या गलती समझके कि Umm कंब कर दीजगा हम से घलती हो गई जो कुछ भी हमने तोड़ा है कर देंगे सबस्किंद अपने थी असकी लड़के से प्यार किया है उसी लड़के से आपकी शादी यूगत रहा है नवस्ते चलता हूं तुम लोग जल्दी से लिस्ट मुलाओ समालने कराओ जल्दी जाओ--जाओ-जाओ-पूर यह सब हो क्या रहा है मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है लगता है कि सब गई है आ मुझे भी ऐसे ही लगता है सुन ली ना उसकी बाते, उसने तुम्हें यहाँ पर किसी भी गलत इरादे से नहीं लाया है, हम समझ सकते हैं कि तुम पर क्या भीतरी है, लेकिन तुम्हारी भाई की वज़े से उसकी जिंदगी नर्ग बन चुकी है, वो कोई बुरा लड़का नहीं है पुझा, उसे गलत मत समझना, अगर तुम चाहो तो जा सकती हो, चलो चले, अरे इस पागल लड़की को बाहर क्यों ने दिया, आप कोई खत्रा नहीं, इसका दिमाग सेट हो गया सर, दिमाग सेट हो गया, जिंदगी में पहली बार हिला के रख दिया उसने मुझे, इसे मेरे सिख्या होगा भाई, पहले उस लॉन्डे के कुछ करके पूजा बिटिया को लाते हैं, वरना आपके इज़त खाक में मिल जाएगे, हां एकोपाई पूजा से बात करना चाहता है, पूजा तो घर हो नहीं होता है। बारे बढ़ाता है मैंने भी आज अरे मुझे पता है सुनो तुम अजय से पूजा बंगे बात करो नहीं मैं नहीं मैं नहीं मैं तुम्हारा अजय नहा रही थी अब फ्रेश होकर आई हो तो एक फ्रेश न्यूज बता दू यह फ्रेश न्यूज़ नहीं तो डालिंग एक पपी दो ना ओ ठीक है यह क्या गप से हां ओके ठीक है बोले जा रही हो समझा अंकल है इसलिए न तो एक काम करते हैं न किसी लॉज में जाकर प्यार करते हैं बोलते क्यों बंद हो गई ठीक है शाम को डिस्को में जाएंगे रात बर डांस करेंगे अंधिरे में रोमैंस करेंगे ओके करेंगे करेंगे कर में फ्रेश कर लभ यह क्या का उसने लभ यू उसके बाद पपी जी और क्या कहा खाए तुम करना पूलेगा जाके तहीं यारो जाए यह क्या नाटक है अंकल पुजय डालिंग का आई मेरी डालिंग मेरे लिए बुर्खे में आई इतना विग्या शर्माना मैं अभी निकाल देता हूं इसे बच्पंसे दूद में इजट मिलाकर पाला है शादी से पहले अगर किसी ने देख लिए तो प्लीज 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 वह अंकल क्या बात बोली आपने आप तो बहुत ही होशा रहे हैं मतलब इज़त को बुर्का बना कि लाएं क्या बात है चलो बुज़ा डाली हम लोग डांस करेंगे चलो डांस करो ना ठीक है और यार मैं क्या करूँ आप यह देखने से पहले मैं मर क्यों नहीं गया एक बार पुरका अच्छा अच्छा सब लोग देख लेंगे इसलिए ना चलो अंधर मिधा की प्यार करते चलो बाभी जी को कुपचे मिले जा रहे हैं तो तुम लोग क्यों जले पर नमद छिड़क रहा हो जांके कुछ करते क्यों नहीं सालो क्या है पूपी तो नहीं पूज़ा डालिंग हेई हां शुकर है क्या हुआ हम सब कितना घबरा गयते पता है किसलिए और यह तो इधर तुम लोगों को लगा कि मैं भाग गई है ऐसा कुछ नहीं है जानते हो अगर मैं चाहूं तो दो अम्रेट में भाग सकती हूं पता नहीं क्यों मेरा दिल नहीं माना इसलिए रुप हम किसी और बात से परिशान हैं तुम जाओ अपने अकान में म्यूजिक सुन्दी रव जाओ अगर मुझे यहां रखना चाहते हो तो मेरी तीन शर्ते माननी होंगी शायद भूल गई एसे हम किड्नाप कर गला है मेरे कहने का मतलब है मेरा टेडी बैर मेरा पपी क्यों मैडम इसका मतलब तुम हमें पकड़वाना चाहती हो क्या इससे तो अच्छा तुम यहां से भाग लो दूसरी शर्त अगले महीने मेरे एक्जाम्स है तुम मेरे लिए कोई प्रॉक्सी अरेंज करो तीसरी शर्त हर शुक्रवार को बिना चुके मैं लक्षमी देवी मंदर जाती हूं मुझे वहां लेकर जाना होगा है किड़नेप हो कर रहे मेरे द्वेज मन नहीं आया तु अगर मेरी यह शर्ते नहीं मानोंगे तो किसी रात को मैं यहां से फुर हो जाऊंगी अरे छोड़ना तु भी इतना गुस्ता हो रहा है खाली अबे सुन तु इतनी सी बात को लेकर क्यों परेशन हो रहे है पंगा लेने से तो अच्छा है कि हम उसकी शर्ते मान लेते हैं वैसे भी लक्षमी देवी का मंदीर इंदर नस्दी की तो है बाला जी और शिरीडी थो अब आज तो अब आज उसे गया खाली है इसका में क्या करूं लग तेरे पास यह लो मेरे पास है तो दूद वाला गैस वाला और क्या जुबान कम चला यहां किसने बुकिया अब यहां कर दीजे मैडम किसले इतना उदास क्यों लग रही है गैस की वज़े से नहीं हमारी लड़की नहीं है इसले क्यों स्कूल गई है क्या अपनी पसंद के लड़के के साथ भाग गई है तब समस्की फोटो देखकर रोए जा रहे हैं किसी कई भीज़े गैस देने गहता तब लेखा अरे कैसी मेरी बच्ची ठीक से यादने यह पर शायद रो रही थी मैंने बुछा क्या मुम्मी की यादारी बोली नहीं पपी की आदारी उसके बिना मैं खाना नहीं खा सकती हूं ठीका उसे पपी पसंद है हमें पूजा पसंद है ए खबर सुनकर वो खुश हो जाएंगे घर पर गैस वला है जी ए पागर वरत फोन रख मेरे बात तो सुनिया तुम सब पांच-देस मिन रुख जो नो वो आते ही होंगे फिर तुम खुद ही उन्हें सारी बार बता दें नहीं लेट हो गया तो मेरी लॉकरी चली जाएगी जब अब तक पपी नहीं मिलेगा वो भूकी रहेगी ना तो एक काम केजिए वो पपी मुझे दे दी जब मैं जाकर उसको दे दूंगा क्या आइडिया है मैं अभी लेकर आई मैंने आपके लिए गर्मा गर्म खाना बनाया है मुझे आप यहीं सोच रहे होंगे ना कि पूजा ने खाया यह नहीं आज पूजा पेट भर के खाना खाई की लेकिन तुझे कैसे बता अरे वह ग्यास वाला आया था ना पूजा ने उसे भेजा था उसके टैडि बेर के ल अरे तु यह बात पहले क्यों नहीं बताई अरे देख क्या रहे हो जाके पिछा करो उसका अलो हलो वेंकी कहा हो बेटा घर कब आओगे मैं ठीक हूँ पापा आप सब लोग कैसे मुझे फोट देजे मैं बात करूंगी वेंकी बेटा कुछ खाया यह नहीं हां मा खा चुका वेंकी बेटा नरसीमा ने हमारे पूरे घर की मरमत करा दी है तू जल्दी से घर पर वापस आजा हम सबको तेरी बहुत यान आ रही है भाईया सॉरी चिटी मेरी गलतियों की वज़ह से तेरी शाली तूट गई तू प्रवीन से बहुत प्यार करती है ना वादा करता हूं जब तक तुम लोगों का फेर से महुरत नहीं नेकलवाया घर में कदम नहीं रखूंगा हो सके तो मुझे मुझे माफ कर देना भाईया और भावी को मेरा प्रडाम कहला अपना ख्याल रखना हुआ सॉरी किसलिए मेरी बज़े से तुम्हें इतनी तकलीफ उठानी पड़ी मैं तुम्हेरे सभी घर वालों को जानती हूं अर्पता है में तुमारा बैजरूम भी देखा है सच्ची बहुत इंट्रेस्टिंग वैंली है तुम्हारी और तुम बहुत लगई हो मुझे बड़ी फैमिली में रहना बहुत पसंद है सब लोग साथ में लेकिन मैं अनलगी हूँ बचपन में ही ममी पापा एक्सिडेंट में गुजर गये और तब से भाया ने ही मुझे संभाला है यह सब छोड़ो यह टेडी मेर और तुम्हारा कनेक्शन क्या है यह तो मुझ साथ रहता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है यह बात है सुनो वह राजश है ना पीने के बाद अजीव अजी भरकते करता है कहीं तुम्हारा टेड़ी चुरा कर ना ले जाए उससे बचाकर रखना प्रवीण यहां पे काम करता है ना काई वह उसने तो यहां से नौकरी छोड़ दिए पूरा शहर चान मारा लेकिन कुछ पता नहीं चला कुछ समझ नहीं आरा पूजा को कैसे डूने भाई कैसी हो माजी मैं ठीक हूं बेटा बहुरानी बहुत संदर है अरे माजी जल्द बाजी में नारियल फोड़के आर्थी वार्थी मत उतारना हम लोग सिर्फ दोस्त है अच्छा कोई बात नहीं दो नारियल दीजिए दो किसलिए एक तुम्हारे लिए एक मेरे लिए मंदर ल अखिर हुआ क्या था उन दिनों मैं दिल लगा कि बढ़ा ही करता था बैठता लास्ट बेंच बेता लेकिन आता फर्स्त था अमेर्शा फर्स्त फिर क्या हुआ उसके बाद एक्जायम शुरू हुआ एक्जायम में मुझे पूरी नंबर मिले स्लिए में एक्जायम हौल से लेकिन क्यों एक्जायम हौल में लिखते हैं बाहर थोड़े लिखते हैं पेपर में आया था कि गाय पर निबंद लिखो मैं जल्दी से बाहर गया एक गाय ढूंडी और उस पर निबंद लिखना शुरू कर दिया लॉट ने बर पता चला कि मैं फेल हो चुका हूं इसलिए अब उस दिन से मेरे और भगवान के बीच कटी हो पही है इसलिए मैं अंदर नहीं जाता तब तुम कौन से स्टैनर्ड में थे और इतना बड़ा ड्रामा कर रहे हो तब तुम्हें चट्डी भी ठीक से पहने नहीं आती होगी और भगवान पर विश्वास की बात करते हो च सलगी डियो योना प्र चोदय अपना बताए एक नाम नहीं गोटर बताई एक का फूह और उसने मुझे देख लिया हो तो में खत्म होगा आटक ने हैं तुम्हारे और ने मेरे भाईया कंि गाया कहा है क्या कर रही है ब्हाइब के पैर उछकते मुझा भरवाना चाहथ है कि में तो बताना ही भूल गई मेरी तरह रशुक्रवार को फॉल कि यहां पर आते हैं अधर मैं आर्थी तक नहीं रुक पाऊंगी ठीके चल रो मत आर्थी मिलेगी तुझे कि पुझा भावी पुझा खत्मों कहीं आर्थी ले लो कि क्या हुआ भावी को देखकर घर की आदारी है क्या नहीं सोच रही हूँ यह सब हुआ कैसे अच्छा तुम्हारे भाई ने आखिर भगवान से मांगा क्या होगा मुझसे मिलवाने के लिए नहीं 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 मांगा होगा कि मैं उसे मिल जाओ यह लो भीया ठीक है भीया तुम किसी की बहन को भगा कर ले आओ तो कोई भाई सब को कंफ्यूज कर दिया तुम्हें केक दिया मेरा नाम लिखा और मुझे ही पता नहीं मेरे पीट पीचे इतना कुछ चला वाप रे वैसे आज में तुम्हें थैंक्स कहना चाहता हूं इतने सालों बाद मुझे मंदिर में ले जाने क्लिए थैंक्यू किसी भी जगड़े अब अलग हो जाते हैं लेकिन इस जगड़े से हम दोनों साथ हो गये लॉजिक चाहे कुछ भी हो यहां पर तो मैजिक हुआ है पाकल हो गया क्या हुआ डर गए क्या विलन बनके किड्नैप किया था बदला लेने लेकिन आज तो मैं उसकी नजरों में एक नंबर का हीरो बन चुका हुआ शुरू शुरू में तो मुझे वो ठीक ठाक लड़का लगता था पर अब तो मुझे वो कुछ ज्यादा ही अच्छा लगने लगा है मैं ठेरा चोटा सा बॉक्सिंग करने वाला नादान लड़का वो कहां मैं कहां तुम्हें पता है पापी मुझे ऐसा लगता है कि यह जो वही है मेरे सपनों का राजकुमार चलो भाई को बताते हैं पूजा डर्लिंग से नहीं मिले हो ना चलो मिलो आता हूं जरूर कोई सड़ेली हो जब भी पूछना हूं तो आप कहते हो कि पुझा बातरूं में नहा रही है मंदिर गई इसलिमें खुद ही आगया है मंदिर गई है कितने दिन पहले सर कितने दिन का मतलब मतलब है वो कब गई अभी गई है वो अजय बबू चलो चलो मंदिर से सीधा कॉलेज जाने वाली है आपको तकलिफ करने की कैसरोत है उजा करते ही आपके पास बेज़ दूगा अंकल अभी तो मैं घर जा रहो पूजा आये तो उसे घर बेज़ देना चलो चलिए चलिए चलि को या चल जाएंगे मेरे घर के महाँ और कहीं जले चलो चलिए भी अट जबम हो है डालिंग पूजा या निए अगर यह मेरी औलाद की ना तो बचमत में दूद मरें उन्हेंता कर पिला दिया होता कहाणा नहीं हो सकता हाई पूजा मेरी बेहन यह कौन है यह तो यह बहुत बड़ा तिकड़मबाज तुम इसे जानते हो कैसे इसने मेरी भी गाड़ी चलाई है इसे बहुत एक्सपिरेंस की छोड़ो एक्सपर्ट भी है इग्जामिनेशन सेंटर बदलना है लेकिन सर मना गर रहे है कॉलेज के खिलाफ है इसलिए रूल्स के खिलाफ तो प्रिंसिपल से वाच्में बना तो वो भी रूल्स के खिलाफ होगा नहीं नहीं बदल दूगा आज़े बाबू पूजा देखा मेरा पावर थैंक्स पर इसम इंसे मिलने का दिल किया तो चला घर चोड़ देता है नहीं अगर भाया ने देख लिया तो समझेंगे कि मैंने आपको ड्राइवर बना दिया सही कहा अंकल की नजरों में मेरी बहुत इसत है यह राइवर में साब को सही सलमत पोचा देना सर बताये मेरा ड्राइविंग का का जिसां है आपको अच्छा चलाता से लताते है ऑले रफैसास、、ाट चलेव कि क्लिदेश लिए छोड़ uh कि नाइच छोड़ूंगा कके आउन्म कि और वेंकी ऐसे चांतो यह कि तो फेल्राइए और सुielen को हुद चुछा पुह को होता है ना तुझे which बहुंता हैं अच्छा हो इति फॉस्ड़ ह्कंश करने हाँ लेकिन यूजिक बहेर नही ब nod हो अच्छा म्यूजिक के बिना डांसिनकर ठाक्पाइब वज्ट हो चुरो आहे रागा आघे राज एक राजा म्यूजिक व क्या हो रहा है सर इतना शोर कि ओगे आती कि बच्चे तुई दर आए नहीं तुझे मारूंगा मुझे लगेगा चल खुद को लाफा मार क्या कुद को खुद को मार लाफा और अर और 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 घृत गिर जाते हैं अब आये वहां वो कुर्सी लागे यहां यहां रखो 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 तुम बॉक्सर रखो कमीने वॉक्सर चल्ल कुर्सी वाप सर्ण हो मिनसर सापकी सिकायद कर दूँगा यह वुला वुला वुस्साले होम दिसर को आने दे उसो मार मरके उसको लिटा दूँगा और अंजेली को पपी दूगा उसके सामने तो आदिवासी है क्या कौन से जंगल से आपे तु लड़की के सब चोट लगी है मुझे उल्लू बला रहा है बुला उस लड़की को रुकी रुकी क्या बोली तो अट रहा है इतरहा तेरी सठाख गई है क्या जब से तुम मेरे घर पर आई है तब सब से इरी सठाख गई है छोड़ूंगा ने तुम लोगों को इज़से सच बोलो तुम दोनों एक दुसरे से प्यार करते हो सर्य मुझ खोला था सब कर में मैं चपल खुषर दूँगा वही कौप्चे जाओ भाया वेंकी इसे अपने बाहों में ले लो बाहों में लो बोला अब चुमी दो मुझे नहीं में सच के ले उसे देता है कि अब चुमी दे ओके नौ आम साटिस्फाइड तुम दोनों प्यार करते हो मुझे यकीन हो गया मैं चला शादी के कार्ड का डिजाइन बहुत जबरदस्त है अचा नरसीमा को फोन किया हां किया ना बस आते ही होंगे सुनिया जी हमारे परिवार के सबसे प्रियस सदस से राजेश को ही पहला कार्ड देते है ना उसकी कोई ज़रूरत नहीं यह अपना घर का अदमी है इसे कार्ड द आओ नरसीमा आओ नमस्ते बैठो शादी का कार्ड बनकर आया है दिखाईये देखो कुल मिलाकर दसजार कार्ड बनवाए ठीक है ना कार्ड तो ठीक है लेकिन क्यों कार्ड कम पढ़ेंगे यह यह ऐसी बात नहीं है शादी के लिए सिर्फ दस दिन का समय है और बहुत सारा रिष्टा जोड़ रहे हो हमारे ओम इनने सुर तो बिना दूले के भी शादी करवा सकते हैं माफ करना मैं तो तारीफ कर रहा था कुछ ज्यादा ही हो गई ना इस तुम बिल्कुल टेंशन मतलो मैं हुना मैं सब समहाव लूँँगा कि भाई आपको टेंशन में देखकर अपनी भी फट रही है अब जो भी होगा देखा जाएगा उसके दोस्तों को उसके परिवार वालों को सब को उठा के लाना किसी को मत छोड़ता पुझा का वो का आप अड़ा वुझा पता है वो कहा है वाल दे बस्त थांक यू औल टिक्ट थांक यू कि एक्जाम के बाद तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है कि मैं तुम्हारा इंतिसार करूंगा कि मुझे देखके डर गया किया तू तू अब तक मुझे बहुत परिशान कर चुका है तुझे मारने का प्लैन भी बनाया था मैंने बाद में बता चला की गल्ती मेरी है हाला कि तुम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है गलत फैमियों की वज़े से मैं तुम दोनों पर शक करता रहा अन्जाने में बिना मतलब के तुम्हें और तुम्हारी फैमिली को बहुत दुख पहुंचाया मुझे माफ करते ना, I'm sorry देखिए, सब कुछ गलत फैमियों की वज़े से हुआ है इसमें किसी की कोई गलती नहीं है किसी की कुवारी बहन किसी के साथ घुमेगी तो इनको इनके पास चाने दे, Sorry Venki, हमें अपनी परवान नहीं थी लेकिन तुम्हारे घरवालों की फिक्र हो रही थी, इसलिए सब सच बताना पड़ा अगा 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 तुने कितनी बार मुझे समझाने की कोशिश की कि तू मासूम है फिर भी मैं नहीं समझा आम सॉरी आम वरी वरी सॉरी इसमें हमारी भी गलत्य के बिटा अन्जाने में हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई, पता नहीं हमने क्या क्या कर दिया हमें माफ कर दो नर्सिमा जी अब आप अपनी बहन को ले जा सकते हैं हमारा वेंकी अब आपको तंग नहीं करेगा कि अज़ों कि अज़ों कि अज़ों कि थेंक यू सो मच फिर बिलते हैं कि अज़ों कि अज़ों कि अज़ क्या तुन्हें पूजा को अपने दिल की बात बताई नहीं बताई नहीं बताई तो कब बताएगा कभी नहीं अब तक तुन्हें बहुत जटके दिये बसा बहुर नहीं इस बार जटका तो मुझे लगा कि यह क्या बात कर रहा है सच कह रहा हूं जब सबको लगता था हम एक दूसरे से प्यार करते हैं तब नहीं करते दें और जबापी अब न पढ़ रहा है हमारा प्यार ना उसके भाई को मंजूर होगा और ना ही मैं अपने परिवार को परिशान करना चाहता हूं कि इसलिए मैं कभी पूजा से अपने प्यार का इजहार नहीं करूंगा मेरी बात सुन एक बार पूजा से लाद कर लिस समझने की कोशिश करो इस मामले में कुछ नहीं हो सकता कि आज कल के बच्चे माबाब की परवा किये बिना जो उनके मन में आये वो करते चले जाते हैं बेटा लेकिन तुने हमारी इज़त बचाने के लिए अपने ही प्यार की हमारे लिए कुर्बाने देदी बेटा पता जी ऐसा कुछ नहीं है प्लीज रोई की तुमने हमें तक करना मां अगर हम दोनों के अलग रहने से बाकी सारे लोग खुछ रहते हैं तो नहीं चाहिए मुझे ऐसा प्यार वेंकी मेरी फिकर मत कीजिए पापा मेरे पास आप साब है ना वेंकी मेरे बच्चे मेरा बच्चा बच्चा से चीटी को तुम्हें मसल के रख दूंगा बहुत इम्मद है ना तुझ में चला बोट उठना तरगया क्या दिखा कितनी ताकत है तेरे अंदर चला आजा बे आजा अजा बेंकी यह तुर क्या कर रहे बाकी सारी बातों को भूल जा तुझे याद देना तेरा लक्ष क्या है जा बार उस्ता लेखे दुझे वाद, टूर्ट, ट्रेश वेंकी, मेरी वज़े से तुम्हारा करियर खराब हो गया, लेकिन मुझे यकीन है कि तुम्हें एक और मौका जरूर मिलेगा, और तुम सबके सामने खुद को साबित करोगे, और कामया भी तुम्हारे कदम चुमेगी, I'm sure. अब देख इस चीडी की ताकत, ये तो सरफ शुरुआत है, हाँ! आज तु करेगा मेरे क्लोध का सामना, हाँ! ये था वैंके का मुक्का! कॉशन लेया, इस साड़ी में मेरी बहन बहुत खुम्सूरत लगेगी. क्यों बोजा? बच्पन से लेकर आज तक कभी मेरी पसंद जाने की कोशिश की है, तो फिर आज क्यों? मेरी पसंद क्या है, ये मुझसे बहतर आप चानते हैं. आप जो मुझे देंगे, मैं वो पहन लूँगी. मुझे माफ कर दे, पुझा. जाने अंजाने में तुझे बहुत दुखती है. तेरे बिना मैं नहीं रह सकता. मुझे आज अइसास हो रहा है कि अपनों से दूर रहना कितना मुश्किल होता है. देखा, पुझा आपसे कितना प्यार करती है. रोवाँ, पुझा. लक्षमी, देखो कौन आया है? नमस्ते. नमस्ते. मैंने आप सबको बहुत दुखती हैं. वो सारी बाते भूलकर मेरी ब जरूर आएंगे. कववा कितना भी काला हो जाए. आखिर में अपने परिवार का ही साथ देता है. आप भी अपनी बेहन के प्यार में अंध्य हो गए थे. इसलिए अबस अब… चुक. तेरी कहावत भी तेरी ही जैसी है. चुक. फिर कोई मुसीबन खड़ी करेगा. आप सही जैने दीजिये. मैं बनाती हूँ. तुम्हें खाना बनाना आता है? तेरा होने वाला पती नसीब वाला होगा. लेकिन हम तो बदनसीब हैं. काश हम जो सूच रहे थे वो सच होता. मैं सिर्फ वेंकी की ही नहीं. तुम्हारी भी मा जैसी हूँ बेटा. एक बात पुछती जवाब दोगी? क्या ये शादी तुम अपनी मर्जी से कर रही हो? चाए बहुत बढ़िया बनी है. पूजा ने बनाई है. ओ. रहने थे बेटा. वैंकटेश नाइडू जब जिन्दा थे तब हम हर एक घंटे में चाय पीते थे. उनके जाने के बाद तो बस चाय पीना ही छोड़ दिया. इस उम्र में उन्हें याद कर रही है. ये तो बहुत बढ़ी बात है. इसी को प्यार कहते हैं बेटा. अब हमें चलना चाहिए, पूजा. शादी में जरूरा ही है. नमस्ते. पूजा, एक मिनिटे. हाई विवर्स, यह हमारा सीधा प्रसारण होम मिनिस्टर सहाब के बेटे की शारी का. जपान से शिफॉन की साडियां और स्विजिलेंड से सारी सजावट मंगवाई है. फेकता है साला, चोर बजार से मैं ही तो सब लेकर आयों. नमस्ते. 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 बैठे, बैठे. नमस्ते. आपको बता दूँ के इस शादी में मिनिस्टर सहाब ने पूरे 101 किसम के पकवान रखवाए हैं. यह भी जूट है. सिर्फ 60 वराइटिये 101 में एज्जिस के है. नमस्ते. दुबाई और सिंगपोर से कई सारे बावर्चियों को खास खाना बनाने के लिए बुलाया है. एक और जूट. बाजुवाली गली से दस पंटरलों को मैने तो बुलवा है. बड़ा. ठेको है साला. आएए मैं आपको पूजा से मिलवाती है. चलिए. आएए अजया हो. आखिर पूजा से तेरी शादी होई रही है. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. कॉंग्रेट्स. तुम लों आए मुझे आच्छा लगा. ठीक है तो बाहर तेरा में इंतजार करते हैं. पूजा देख पूजा बैठू. ट्रक भर के बक्रिया आई है. तीन सो मुर्गिया बनी है. यहां तो नॉन्वेज खाने का मेला लगने वाला है. यह एंकर बहुत औरेक्टिक कर रहा है. बक्रिया मुर्गिया पिछली बार बाड़ में बैकर आई. हाँ मैं सच क्या रहा हूँ. बक्रि ख अंकल आपको पुझा दीटी बुला रही है. आगे तुम लोग मुफ्ट में खाने है. आप ना कमाल का मिलेगा हाँ है ना वहां मिल जाएगी जाओ सर आप ही दिखाए ना क्या रहे मुझे वेटर समझाएगा रहे नहीं सर आपके साथ बैठे बहुत दिन होगा चलिए ना दारू पार्टी और तुम लोग के साथ तुम लोग के साथ पिऊंगे तो सारी पोल खुल जाएगी. ठीक है सर तुम लोग अंजेली के साथ पी लेते हैं. अंजेली को बीच में क्यों ला रहे हो हम साथ साथ पेंगे. चलिए. कैसे लुक्य ब्रोकर की जिन्दगी है सर? कि मेरी? फिर क्या? आपकी गल्फेंट से होम मिनिस्टर ने शादी कर ली और वैंकी की गल्फेंट से उसका बेटा शादी कर रहा है. वो दोनों शाने निकले और हम एडे. आप में तो हिम्मत ही नहीं है और अब मुझे तो यकीन हो गया कि अब लुक्खे हैं, सर. उधर एक शेर को तुम लोगों ने जगाया, अब तो वो गया. तुमो मुझे लगा डैड़ी आये. मैं भी तुमारा डैड़ी हूँ, पर सिक्रेट डैड़ी हूँ. चुपरे वर्ना. तु जिससे शादी करने जा रहा हैं, वो पूजा उस बॉक्सर वेंकी से प्यार करती है. उसकी क एक बात समझ में नहीं आती. तुझे और तेरे बाप को दूसरों के माल के सिवाए कोई मिलता नहीं है, क्या? किसी और का घर तोड़के शादी करता है, सले? तुम बाप बेटे सुदरोगे नहीं. हम कह रहे हैं। पूजा तुम से कुछ बात करनी है। देखो, महूरत का वक्त हो रहा है, सब नीचे इंतजार कर रहा है, नीचे चलो. अब की बार में गई तो कभी लटकर नहीं आऊंगी, वैंकी. मुझे एक बात बता, क्या तुम मेरी शादी से खुश हो? इतने सारे लोगों की खुशी में ही मेरी खुशी है। तो क्या तुम मेरे बिना रह सकते हो, वैंकी? मुझे पता है, वैंकी, यू लाव में. फिर भी तुम चुप क्यूं हो? मुझसे प्यार नहीं करते हो. बिल्कुल भी प्यार नहीं करते हो. अगर ऐसी ही बात थी तो, तो तुम मेरे इतने नस्दी क्यूं आया? कि मुझसे हैं, वैंकी मुझसेहन वैंकी आया मो मेरे इतने थारे में. आयाा मियू दूत लोग दोस्ती को प्यार में बदलते हैं. लिए प्यार को दोस्ती में बतला होगा. तो क्या तु मेरे बिना रह पाओगे वेंकी पुजा जिन हालातों ने हमें एक दूसरे से मिलने पर मजबूर किया जिन हालातों ने हम तोनों के दिल में दूसरे के लिए प्यार जगाया वही हालात हम दोनों की अब जुदाई चाहते हैं हम मजबूर हैं पुजा चालो हम चल मतलब 20 दिन ये लड़की तुम्हारे पास थी सही कहा ना जैरी इसके अमीरे ने पतर है मैं बात कर रहा हूं ना और पास थी मतलब बहुत पास थी ना अब इतने प्याव से पूछो कि तो यह कुछ तुम बीच में क्यों घुशते हो ऐसे कड़क लड़की मिलेगी तो कुछ छोड़ेगा कि अरे तेरी बात नहीं कर रहे है उस लड़की निकल भागे यह सब छोड़ो तेरा काव कौंसा बता कमीने सावन्तवरी सर पूरी फैमिल अब तक यहीं है चल निकल जल्दी कि अधिक है चले जाएगे कि आख जाएगा क्यों नहीं जाएगा बीज दिन इसके साथ जो खुब मोहज मस्ति की अब दूसरों के साथ मस्ति करने जा रहा है ऐसा कुछ नहीं है जबाब कोई भी गडवड़ नहीं होई है गडवड़ हुए के नहीं यह तू नहीं बताएगा डॉक्टर बताएगा आजकल टेकनोलोजी ने बहुत तरक्की किया जब सारे टेस्ट हो जाएंगे तो सच सामने आ जाएगा तुम्हें जोतिश्गरी करने की कोई ज़रूत नहीं अब बिल्कुल सही कहरें डेडी आम का रस यह चुसेगा और गुटली मेरे लिए छोड़ेगा बप्रे अखेली में दोनों ने क्या क्या किया होगा आप सही कहरें डेडी टेस्ट करने के बाद है इसके क्यरेक्टर का बाता है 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 बिस दिन अपनी बेहन को इसके पास भेज कर उसका दलाल बन गया तूँ भाईया रसना से गुटली तो है चल भाईया फुजा को बचाओ भाईया जाओ चुड़ो मुझे भाईया चल तेरी तो चलो चलो कि उड़री कि उप दुटेला कि वो में को घुटे एसे उड़री प्रप्लिए इनलो इनलो रड़ कि उड़री कि उड़रा जिले खव़र 3 कर राथ! कुच है कुच हैँ!!! कुच है letterizing लड़ फिन क gerek ‑‑ कुच है पजह जो, जुछ झाल, हॉ झाल, हॉ तजओ हॉ हिरता है पिल वाई कर दो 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 कि यझाणान। तौ bodies together और पराफ राफब OM कि मिनिस्टर के बेटे की शादी अचानक रद्ध हो गई है हो सकता है कि इसके पीछे कोई ऐसा राज हो जिससे हो मिनिस्टर साहब की कुरसी हिल जाए ओवर तु स्टूडियो कि बाइमा आता हूं बेटा नाश्टा तो करके जाए अधर नंकी कि मुझे माफ कर देना मैं कुरसी की लालच में अंधा हो गया था मुझे कुछ दिखाई ही नहीं दिया तुम दुनों के प्यार की वज़े से कहीं मेरा ये एमले बनने का सपना तूट न जाए इसलिए सब कुछ किया जब मेरी बहन को वो गिनोनी बाते सुनाते रहे मेरा खून गुस्से से खौल रहा था इससे पहले कि मैं कुछ करता तुमने उन्हें सबक सिखा कर मेरा दिल जीत लिया वेंकी मेरी बहन से शादी करोगे क्या एक बार पूजा से पूछ लीजिए वो मुझसे शादी करना चाहती है या नहीं बोले पूजा क्या ख्याल है वेंकी से शादी करोगी क्या मैंने आज तक कभी आपकी बात को डाला है भाया और कैचाहिए प्रॉब्लम सॉल्ट मेरे भाई को इतनी अच्छी लड़की मिली म अब आगे क्या हां आगे हनी मून